Welcome to my channel. आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ हाथ, पैर, पूरे शरीर का कालापन को हटाने का, आपका स्किन को ब्राइटनिंग करने का तरीका बताने वाली हूँ। ये स्किन ब्राइटनिंग रेमेडी है, इससे आपका स्किन कॉम्प्लेक्शन इंप्रूव होगा, स्किन टोन बढ़ता है, आपका स्किन हेल्दी और रेडिएंट होता है। ये पैक ऑल स्किन टाइप के लिए सूटेबल है, कोई भी यूज़ कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट सेफ इफेक्टिव है आपका स्किन कॉम्प्लेक्शन को इम्प्रूव करने का, आपका स्किन को हेल्दी रेडिएंट बनाने का। सो चलिए वीडियो को देखते हैं।
Please subscribe my channel Honey's Beauty and Health और साइड पे बेल आइकॉन को आप प्रेस करने से मेरे सारे लेटेस्ट वीडियोस अपडेट्स आपको जल्दी से मिल जाती हैं। तो इसके लिए बेल सिंबल को ज़रूर क्लिक कीजिए।
अभी इस रेमेडी के लिए हमें लेना चाहिए एक बाउल में एक चम्मच गेहूं का आटा, एक चम्मच सैंडलवुड पाउडर, दो इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह मिलाना है और इसके अंदर ऐड करना है दही। दही जितना आपका क्वांटिटी जितना चाहिए उतना आप ऐड कर सकते हैं। अगर आप इसको सिर्फ चेहरे पे ऊपर यूज़ कर रहे हो तो आप दो चम्मच दही काफ़ी है। पूरा शरीर को, बॉडी को पूरा इस्तेमाल करना है तो एक कप दही ऐड कर सकते हैं। जो क्वांटिटी है सैंडलवुड पाउडर और गेहूं का आटा, वो क्वांटिटी सेम क्वांटिटी यूज़ कीजिए। अगर आप चाहिए तो ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं आपका बॉडी के हिसाब से। ये पैक ऑल स्किन टाइप के लिए सूटेबल हैं, कोई भी यूज़ कर सकते हैं। इससे स्किन कॉम्प्लेक्शन इम्प्रूव होगा, स्किन को ब्राइटनिंग बना देता है, स्किन को हेल्दी और रेडिएंट कर देता है। ये पैक का खास बात यह है, ये ऑल स्किन टाइप के लिए सूटेबल है और कोई भी यूज़ कर सकते हैं। आप इसको बच्चों के ऊपर भी यूज़ कर सकते हैं। इससे स्किन हेल्दी होगा, रेडिएंट बन जाएगा, आपका स्किन कॉम्प्लेक्शन इम्प्रूव होता है। ये पैक से स्किन का टैनिंग भी दूर होगा, आपका स्किन भी हेल्दी हो जाता है और आपका स्किन कॉम्प्लेक्शन भी इम्प्रूव होगा। ये पैक चेहरे के ऊपर भी लगा सकते हैं। गेहूं का आटा आपका स्किन पे डेड स्किन सेल्स को दूर करता है, स्किन कॉम्प्लेक्शन को इम्प्रूव करता है, स्किन के ऊपर टैनिंग को दूर करता है, स्किन को हेल्दी और रेडिएंट बना देता है। ये पैक हर सीज़न में यूज़ कर सकते हैं। Sandalwood powder, sandalwood sandalwood powder और गेहूं का आटा, वीट फ्लावर, ये दो इंग्रेडिएंट मैजिकल इंग्रेडिएंट्स है। इससे आपका स्किन पे डेड स्किन सेल्स रिमूव हो जाता है, आपका स्किन हेल्दी और रेडिएंट बन जाता है। ये पैक ऑल स्किन टाइप के लिए सूटेबल होता है और अब एवरीडे भी यूज़ कर सकते हैं। इससे स्किन का टैनिंग दूर होगा, आपका स्किन हेल्दी और रेडिएंट बन जाता है। इससे स्किन का wrinkles, fine lines, black spots, dark spots भी दूर होंगे, आपका स्किन भी हेल्दी और रेडिएंट बन जाता है। इस तरह अप्लाई करने के बाद इसको 20 मिनट तक रख दीजिए। 20 मिनट के बाद इसको पानी से वॉश करके देख सकते हैं, आपका स्किन टैन फ्री होगा और हेल्दी, स्मूथ और ग्लोइंग दिखेगा। आप इसको शावर करने के टाइम पे यूज़ कीजिए तो पैक पूरा बॉडी पे लगा सकते हैं, रिमूव करना भी आसान हो जाएगा।
इस पैक को फेस पे भी अप्लाई कर रही हूँ। फेस पे अप्लाई करने के पहले फेस को फेस वॉश या क्लेंजर जो आप यूज़ करते हो उसे चेहरे को नीटली वॉश करना है। नीटली वॉश करके पूरा फेस और नेक पे लगा लीजिए। अंडर आई एरिया छोड़ के पूरा फेस पे नेक पे लगा लीजिए। इसके अंदर है दही, आपका स्किन को नॉरिश करता है, स्किन को ब्राइटनिंग बना देता है और इससे स्किन कॉम्प्लेक्शन इंप्रूव होगा, आपका स्किन हेल्दी और रेडिएंट बन जाता है। ये सारे पैक्स ऑल स्किन टाइप के लिए सूटेबल होता है और ये पैक से आपका स्किन हेल्दी रेडिएंट होगा और वीट फ्लोर आपका स्किन को ब्राइटनिंग बना देता है, ग्लोइंग कर देता है। इससे आपका स्किन कॉम्प्लेक्शन भी इम्प्रूव होगा, आपके स्किन पे डेड स्किन सेल्स, धूल मिट्टी, गंदगी दूर करता है, स्किन को अच्छी तरह एक्सप्लोर भी करता है। आप इसको मंथली वीकली स्क्रब की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। इससे स्किन पे डेड स्किन सेल्स रिमूव हो जाएंगे, आपका स्किन कॉम्प्लेक्शन भी इम्प्रूव होगा। इस तरह अप्लाई करने के बाद पंद्रह मिनट तक रख दीजिए। पंद्रह मिनट के बाद स्किन को नॉर्मल पानी से वॉश करके देख सकते हैं, आपका skin clean, clear, smooth, soft, even out हो जाता है एक ही यूज़ में। सो ज़रूर ट्राई कीजिए।
Please subscribe my channel Honey's Beauty and Health और साइड पे बेल आइकॉन को आप प्रेस करने से मेरे सारे लेटेस्ट वीडियोस अपडेट्स आपको जल्दी से मिल जाती हैं। तो इसके लिए बेल सिंबल को ज़रूर क्लिक।